मकर राशि जुलाई 2022। कर्मों से बड़ी उपलब्धि होंगी सर्वंकष उन्नति। जिसके पास विवेक हो वह व्यक्ति कभी भी पराजित हो नहीं सकता। अत्यंत परिश्रमी राशि के रूप में शनि महाराज के मकर राशि की विशेष पहचान है। आपके राशि को साढ़े साती शुरू है। धन स्थान में विराजमान शनि महाराज का इस महीने पुनश्च आपके राशि में आगमन होने वाला है। 12 जुलाई को वह पुनश्च आपकी राशि में प्रवेश करेंगे। वहां से जनवरी तक आपके लिए साढ़े साती का द्वितीय चरण शुरू रहेगा। जनवरी के बाद उसकी तीव्रता कम होगी और आपके लिए उन्नति के अवसर निर्माण होंगे, लेकिन अभी आपका संघर्ष बढ़ने वाला है। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम जुलाई 2022 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मकर राशि के जातकों के लिए यह जुलाई महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का विश्लेषण करेंगे। साथ ही इस वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताऊंगी, इसीलिए वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए अत्यंत सकारात्मक बदलाव होने वाला है। समस्या आती रहेगी, उनका सामना करते हुए आगे बढ़ते रहना, यह मानसिकता आप में निर्माण होगी। परिणाम स्वरूप आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक बदलाव होंगे। आप सफलता की सीढ़ियां चढ़ना शुरू करेंगे। संक्षेप में यह महीना आपके व्यक्तित्व को समृद्ध, प्रगल्भ करने वाला रहेगा। पूरा उपयोग कीजिए। पारिवारिक दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी शनि महाराज ही आपके द्वितीयेश होते हैं। वे 12 जुलाई तक आपके द्वितीय स्थान में विराजमान हैं। उसके बाद वे वक्री अवस्था में पुनश्च आपके राशि में प्रवेश करेंगे। इस स्थिति का विचार करें तो महीने के प्रथम पखवाड़े में आपको पारिवारिक सौख्य अच्छा प्राप्त होगा। घर में सुख शांति बनी रहेगी। कई चीज़ों में सफलता और धन लाभ प्राप्त होगा। दूसरे पखवाड़े में संघर्ष थोड़ा बढ़ जाएगा, फिर भी आप अपने मूल स्वभाव के अनुसार मार्गक्रमण करते रहेंगे। पारिवारिक सुख शांति को बनाए रखेंगे।
पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए गुरु महाराज परिश्रमेश है। वे वर्तमान स्थिति में आपके परिश्रम स्थान में विराजमान है। कुंडली के तृतीय स्थान को परिश्रम स्थान कहा जाता है। साथ ही तृतीय स्थान से हम परदेश गमन भी देखते हैं। मकर राशि के लिए व्ययेश गुरु महाराज है। परदेश गमन के लिए कुंडली के तृतीय, नवम, द्वादश इन तीनों स्थानों का विचार किया जाता है। उनमें से दो स्थानों को गुरु महाराज ने सक्रिय किया है। परिणाम स्वरूप जो जातक विदेश जाने के लिए इच्छुक है उन्हें वैसे शुभ अवसर प्राप्त होंगे। दो जुलाई से आपका भाग्येश बुध ग्रह की स्थिति दृष्टि भी व्यय स्थान पर होगी। कुल मिलाकर पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना आपके लिए लाभकारी कहा जा सकता है। साथ ही कई छोटी बड़ी यात्रा योग, परदेश गमन के योग, विदेश में जाकर परिश्रम करना, उसमें सफल होने के योग मकर राशि के लिए निर्माण होंगे। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना मकर राशि के लिए सम्मिश्र फलदायी कहा जा सकता है। भूमि लेने के योग निर्माण होंगे, वास्तु के योग भी है, लेकिन घर की सुख शांति कहीं खो सकती है। कारण रहते हुए या अकारण घर में विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। उसका आपके जीवन पर निश्चित रूप से नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। परिणाम स्वरूप घर की सुख शांति बनाए रखने के लिए आपको विशेष प्रयास करने पड़ेंगे। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लीजिए। शिक्षा एवं इष्टदेव के सहयोग की दृष्टि से विचार करें तो इस महीने मकर जातकों को इष्टदेव से भरपूर सहयोग एवं आशीर्वाद प्राप्त होंगे, जिस कारण शिक्षा में आपकी उन्नति होगी, आपके अध्ययन को उचित दिशा एवं गति प्राप्त होगी। उसका आपने पूरा उपयोग करना चाहिए, क्योंकि शिक्षा या अध्ययन जो प्रगति होती है वह दीर्घकालीन लाभ प्रदान करती है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। साथ ही प्रेम वीरों के लिए भी यह महीना लाभकारी कहा जा सकता है। जिन्हें अपने प्रेम का रूपांतर विवाह में करना हो, उन्होंने इस अवधि में अपने माता-पिता से अनुमति प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए। वह आपको सरलता से प्राप्त हो सकती है। संक्षेप में यह महीना आपके लिए लाभकारी कहा जा सकता है।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए अत्यंत शुभ काल निर्माण हुआ है। वास्तव में मकर राशि की दृष्टि से जब हम सर्वंकष विचार करते हैं तो कई दृष्टियों से यह काल आपके लिए शुभ फलदायी है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें सरलता से प्राप्त होगा। शत्रुओं को आप पराजित करेंगे, प्रतिस्पर्धियों को पीछे छोड़ देंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता का स्तर बढ़ेगा। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से सफलता के मार्ग आपके लिए प्रशस्त होने वाले हैं। समय काल जब इस पद्धति से शुभदायी होता है तब अपने प्रयास बढ़ाना चाहिए ताकि उस शुभदायी काल का हम अधिकतम सदुपयोग कर सकें। इस बात को ध्यान में लीजिए। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो इन दोनों मोर्चों पर मकर जातक इस महीने सफल होते दिखाई दे रहे हैं। आपके राशि स्वामी शनि महाराज राशि में प्रवेश करने वाले हैं। वे आपको लगातार परिश्रम करने की दिशा देते हैं। परिश्रमेश गुरु महाराज परिश्रम के स्थान में विराजमान है। चतुर्थेश चतुर्थ स्थान में उपस्थित है। पंचमेश पंचम स्थान में उपस्थित है। षष्ठेश दो तारीख को षष्ठ स्थान में प्रवेश करेंगे। परिणाम स्वरूप नौकरी एवं व्यवसाय के दोनों मोर्चों पर मकर जातक सफल रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आपकी प्रगति होगी। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना मकर राशि के लिए कई शुभ संकेतों से भरा हुआ है। कई ग्रहों की बैठक शुभ संकेत देने वाली, सफलता दर्शाने वाली, उन्नति करने वाली, भाग्य का साथ देने वाली है। अर्थात आप उचित कर्म करें, उसमें आपको भाग्य का साथ मिलेगा। ऐसा सूचित करने वाले कई शुभ संकेत इस महीने आपके लिए निर्माण होंगे। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो आपके कर्म स्थान में केतु जैसा ग्रह विराजमान है। उसी समय कर्म में शुक्र अपनी स्वराशि में लेकिन कर्म स्थान से अष्टम स्थान में प्रवेश करेगा। इस स्थिति के परिणाम स्वरूप आप बड़ा कर्म करेंगे, अधिक परिश्रम करेंगे, उसमें लगातार बाधाएं उत्पन्न होगी, उनका सामना करते हुए आप कर्म करेंगे और सफल भी होंगे, क्योंकि आपके कुंडली में गोचर द्वारा वैसे योग निर्माण हुए हैं। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए लाभेश मंगल ग्रह है, जो इस महीने आपके सुख स्थान में विराजमान है।
पहले ली हुई भूमि से, प्रॉपर्टी से, वास्तु से, शेयर्स से लाभ के अवसर आपके लिए निर्माण होंगे। विशेष रूप से आपने पहले कहीं निवेश किया हो तो उससे आपको बड़ा लाभ प्राप्त हो सकता है। साथ ही आपने जो परिश्रम किए हो उससे भी लाभ के विभिन्न अवसर निर्माण होंगे। संक्षेप में इस महीने आपके लिए लाभ के विभिन्न अवसर निर्माण होंगे। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना मकर जातकों के लिए बड़ा खर्चीला हो सकता है। विभिन्न प्रकार के खर्च आपके लिए निर्माण होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता, लेकिन उसके साथ ही सबसे बड़ा खर्च यात्रा पर होने की संभावना है, क्योंकि मकर जातक शिक्षा के लिए, नौकरी के लिए, व्यवसाय के लिए यात्रा करेंगे। यहाँ तक कि विवाह करने के बाद विदेश जाने के भी योग है। संक्षेप में विभिन्न कारणों से आप यात्रा करेंगे। यात्रा में खर्च होना स्वाभाविक होता है। जो मकर जातक विदेश में है उनके लिए कई शुभ अवसर निर्माण होंगे। गत कुछ वर्षों में उन्होंने जो संघर्ष किया है उससे अब मुक्ति हो सकती है। हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। उस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। इस दृष्टि से सात, सत्रह और छब्बीस यह दिन शुभ रहेंगे तो पाँच, पंद्रह और चौबीस यह दिन आपके लिए अशुभ रहेंगे। उपायों की दृष्टि से ज्योतिष शास्त्र में अत्यंत छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता वृद्धिंगत करने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार जुलाई माह में जब हम उपायों का विचार करते हैं तो गुरु महाराज अत्यंत महत्वपूर्ण माने जाएंगे। एक तो वे प्राकृतिक कुंडली में आध्यात्म और व्यय स्थान के स्वामी है। वर्तमान स्थिति में उनका गोचर व्यय स्थान से शुरू है, इसीलिए तेरह जुलाई को आने वाली गुरु पूर्णिमा महत्वपूर्ण रहेगी। राशि के अनुसार विचार करें तो गुरु महाराज मकर राशि के लिए तृतीय एवं व्यय स्थान के स्वामी है, इसीलिए अकारक माने जाते हैं। वर्तमान स्थिति में वे आपके तृतीय स्थान में विराजमान है। वे भले ही अकारक हो, लेकिन प्राकृतिक शुभ ग्रह होने के कारण इस और इस महीने गुरु पूर्णिमा को देखते हुए गुरु मंत्र आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा।
उस अनुसार मकर जातकों ने ओम अव्ययाम नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा यह समझाने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।